कि अलो दोस्तों सवागत आपका में नेक्स्ट वीडियो में जैसे कि आप ये वीडियो देखी चुके हुए बेसिक मिश्टेक करते हैं तो उसी के ऊपर आप हमें एक डिक्टेशन बनाएंगे जिससे कि जिन बच्चों के माइन में जो कन्फ्यूजन है थोड़ा बहुत और भी खतम हो जाएगा ठीक है इस डिक्टेशन में आपके बहुत सारे फाइज हो गे इसलिए कि मैंने इसमें पहले कोई भी सबद नहीं लिखा है पहले मैं सबद बोलूंगा फिर उसको लिखूंगा और फिर उसकी आउटलाइन बनाऊंगा अगर मैं पहले से लिख लेता त इससे कि आपको पता चले जाएगा कि आप कहां गलती कर रहे हो तो चलिए शुरू करते हैं आदरनिया सबापती जी अब वाफू कि मैंन में छप गया आदरनिया सबापती जी तो इसकी आउटलाइन अब वीडियो को रोक के बना भी सकते हो और ये ऐसे बनेगी आदरनिया सबापती जी ठीक है इससे आपको क्या होगा सबदों को जोड़ना भी आजाएगा और आपको पता चल जाएगा अब आपने अलग लिखा है तो ये देखो टाइम वेश्ट है ना तो ऐसे लिखено इसको अब ये आदरनिय स्वापती जी अब ये लाइन से उपर है स्वापती और ये कटकर है तो इससे कोई फरक नहीं पड़ता ठीक है ना पर आप इन दोनों को एक ही पड़ोगे ठीक है उसके बाद है हमारे राष्टर को अब देखो हमने हमारे राष्टर को तो ये हो गया हमारे और ये हो गया राष्टर तो इसमें अब बेवजा जबर्दस्ति को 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 नहीं एड करना है तो जो एड हो सकता सबद जो मिल सकती है उन्हों को मिलाना है इसलिए मैंने इन तीनों को एक साथ बोला था हमारे राष्ट बोलता तो आप समझ जाते जैसे आधर्णे सिभापति जी बोला था ना तो बच्चे उनको ये लगा कि ये तीनों एक ही साथ लिखे जाएगे तो उसी परकार कुछ बच्चों ने अभी भी सोचा होगा कि ये तीनों को एक ही लिखा जाएगा तो इसी में कहीं एड करने की कोशिस की होगी हाँ या ना वो आप कमेंट करके बता सकते हो तो आपको ये मिश्टेक नहीं करने जो हम सबद जोड सकते हैं डिक्टेशन में अमको उनको ही जोडना है ठीक है ना फिर है अपनी लाइन समतरता प्राप्त किये हुए 75 और अश हो गए है तो आपकी ये ना सोचने की उसमझने की सकती इतनी होनी चाहिए कि जैसे कि एक लाइन बोली एक तो आपको ये लाइन याद होनी चाहिए रहनी चाहिए और दूसरी बात अप जैसे कि सहुंत्रत्रत्ता प्राप्त किये हुए तो सहुंत्रत्रता प्राप्त किये हुए अब 590 आप ऐसे लिखोगे जैसे लिखाना है अंको में ऐसे लिखोगे पिछेतर वरस यह हो गया वरस हो गई है अब वरस के साथ मत इसको एड़ कर देना नहीं तो आप नहीं पढ़ पाओगे हला कि अब जब लिखोगे आप इस टाइम आपको एक दो मिट मैक्सिमम याद रहेगा पर इसको जब आओगे पूरी डिक्टेशन लिख कर आप इसको ट्रांसलेट करोगे उस टाइम तक आप इसको भूल जाओगे तो इन चीजों को जिस चीजों को जितना सिंपल रखा जाए उतना ही अच्छा है तो यह आपको बेसिक ग्यान होना चीए किन सब्दों को आपको जोड़ना है और किन सब्दों को एजिटीज अलग-अलग रखना है ठीक है ना मिलते हैं अब नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई